नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से SAURABH SELECTIVE CLASSES में। तो साथियों फिर से हम यहाँ पे लेकर आ गए हैं 3 दिसंबर के जो सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं। ये 100% ऑथेंटिक क्वेश्चन है जो यहाँ पे एग्जाम में पूछे गए हैं, है ना। जैसे आप स्क्रीन में देख पा रहे हो किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए देरी न करते हुए आज हम सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखते हैं और उनके आंसर सहित हम समझते हैं उन्हें। तो सबसे पहला आज का क्वेश्चन है कि औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी। तो औरंगजेब की जो मृत्यु है, औरंगजेब के बारे में समझें तो औरंगजेब की मृत्यु 4 मार्च 1737 में हो गई थी। और औरंगजेब को कहाँ दफनाया गया था? तो औरंगजेब को दौलताबाद में स्थित फ़कीर बुरहानुद्दीन की कब्र के अहाते में दफना दिया गया था। और भारत पर राज्य करने वाला यह छठवां मुगल शासक था, तो इस बात को भी याद रखना। या आपसे पूछता है कि भारत मतलब मुगल आखिरी मुगल शासक जो भारत में राज्य किया वो कौन था? तो बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह द्वितीय, है ना, बहादुर जफर द्वितीय ने आखिरी मुगल शासक थे, ठीक है, 19वें नंबर के। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कौन सी पंचवर्षीय योजना कृषि और एम्प्लॉयमेंट पर आधारित है? तो पांचवी जो पंचवर्षीय योजना है वो रोजगार, गरीबी उन्मूलन अर्थात गरीबी हटाओ और न्याय पर जोर दिया जाने योजना ने कृषि उत्पादन और रक्षा में आत्मनिर्भरता पर भी ध्यान केंद्रित किया था। 1978 में नवनिर्वाचित मोरारजी देसाई सरकार ने इस योजना को खारिज कर दिया और पांचवी पंचवर्षीय योजना जो है 1974 से 78 के पहले वर्ष में शुरू किया गया था। तो ये भी याद करना है आपको कि ऐसी कौन सी योजना है जिसका कार्यकाल केवल 4 वर्ष का था। तो 1974 से 78 तक पांचवी पंचवर्षीय ऐसी योजना है जिसका कार्यकाल आपका 4 वर्ष का था। और इसे निरस्त किसने किया था? तो नवनिर्वाचित मोरारजी देसाई की सरकार ने इस पंचवर्षीय योजना को निरस्त कर दिया था। किस पे फोकस था? तो यह कृषि, एम्प्लॉयमेंट, गरीबी उन्मूलन, रोजगार और एम्प्लॉयमेंट के ऊपर ये फोकस थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि जाट जटिन नृत्य कहाँ का लोक नृत्य है? तो देखा गया आज 3 दिनों में नृत्य से जरूर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और साथ ही साथ मेलों से क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। तो जाट जटिन नृत्य की बात की जाए तो जाट जटिन नृत्य जो है उत्तर बिहार का सबसे लोकप्रिय नृत्य है। खासकर यह मिथिला और कोसी के क्षेत्र में किया जाता है। और इसकी बात की जाए तो यह पुरुषों और महिलाओं की एक जोड़ी के द्वारा किया जाता है। इस बात को भी यहाँ पे आपको याद रखना है। तो कहाँ का है? उत्तर बिहार का है। और कहाँ मोस्टली मेनली कहाँ किया जाता है? तो मिथिला और उसका कोसी क्षेत्र जो है, यहाँ पे इस इन क्षेत्रों में यह नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत में सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सबसे अधिक साक्षरता की बात की जाए तो भारत में सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला राज्य है केरल, जिसकी प्रतिशत कितना है? 94% लोग यहाँ के लोग साक्षर हैं। या और, और अगर बोला जाए कि यहाँ आपसे पूछ लिया जाए कि भारत में सबसे कम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? अगर ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछता है तो बिहार की साक्षरता दर जो है सबसे कम है, केवल इकसठ दशमलव आठ शून्य परसेंट लोग ही यहाँ पे क्या है, शिक्षित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो 2021 यूएस ओपन टेबल टेनिस कब शुरू हुआ था? अगर तो यूएस ओपन की बात की जाए तो यह आखिरी टेबल टेनिस होता है जो 2021 यूएस ओपन टेनिस हुआ, यूएस ओपन इसे कहा जाता है। यह यूएस ओपन का एक सौ इकतालीसवां संस्करण खेला गया और साल का चौथा और अंतिम ग्रैंड स्लैम इवेंट था। तो जो यूएस ओपन होता है वो साल का अंतिम ग्रैंड स्लैम खेला जाता है। और सबसे अगर आपसे पूछा जाए सबसे पहला ग्रैंड स्लैम इवेंट कौन सा होता है तो ऑस्ट्रेलिया ओपन जो जनवरी के समय पे खेला जाता है और यह लगभग नवंबर दिसंबर के समय यहाँ पे ये खेला जाता है यूएस ओपन। तथा तो अंतिम ग्रैंड स्लैम था और इसकी शुरुआत जो थी 30 अगस्त से 12 सितंबर तक हुई थी। इस बात को भी आपको यहाँ पे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो होता है कि असंतृप्त हाइड्रोजन क्या है? तो असंतृप्त हाइड्रोजन की बात करें तो जिस हाइड्रोकार्बन में कम से कम एक कार्बन जो है कार्बन द्विबंध या कम से कम एक कार्बन जो है कार्बन त्रिबंध पाया जाए, अर्थात जो जिस हाइड्रोकार्बन में एक कार्बन का द्विबंध हो या तो या तो फिर कार्बन का क्या त्रिबंध पाया जाता है तो उसे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो ये भी ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और साइंस से इस तरीके के क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जियोग्राफी से रिलेटेड था, जो वर्ल्ड जियोग्राफी से क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा पर्वत पश्चिम में एशिया को यूरोप से अलग करता है। तो इसका आंसर है यूराल पर्वत जो है, यूराल पर्वत श्रृंखला जो है ये एशिया को क्या करता है, यूरोप से अलग करता है। तो देख पा रहे हैं कि पश्च यूराल पर्वत श्रृंखला पश्चिमी रूस में उत्तर से दक्षिण की ओर स्थित है। यह एशिया को यूरोप से अलग करती है और यूराल पर्वत श्रृंखला की लंबाई लगभग कितनी है, 2000 किलोमीटर है, जबकि इसकी चौड़ाई लगभग 150 किलोमीटर है। और इसकी सबसे ऊंची चोटी की बात की जाए तो इसकी अनुसंधान श्रेणी अर्थात यहाँ पे रिसर्च जो रेंज है, रिसर्च रेंज, क्या रिसर्च रेंज जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑस्कर और ग्रैमी अवार्ड जीतने वाले संगीतकार भारतीय कौन है? तो इस इनका उत्तर है अल्लाह रखा रहमान, या फिर लो, सबसे लोकप्रिय रूप से देखेंगे तो ए आर रहमान ऐसे भारतीय फिल्म के लिए हैं जो प्रसिद्ध संगीतकार हैं जिन्होंने मुख्य रूप से हिंदी और तमिल फिल्मों में संगीत दिया है और यह ऑस्कर और ग्रैमी अवार्ड जीत भी चुके हैं। तो याद रखिएगा ए आर रहमान और अल्लाह रखा खान दो ऐसे संगीतकार हैं जिन्हें ऑस्कर और ग्रैमी अवार्ड मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पंचनद नदी अर्थात पांच नदियों के संगम में इनमें से कौन नहीं है? तो इस तरीके से क्वेश्चन आया था। तो अगर हम बात करें पंचनद की तो पंजाबी भाषा में पंज का मतलब होता है पांच नदियों का संगम और वेदों में पुरातन पंजाब का नाम पंचनद के नाम से जिक्र मिलता है, इसीलिए इन नदियों को क्या कहा जाता है? पंचनद, जो पंजाब से बहती हैं। अब यह पांच नदियां कौन-कौन सी हैं? तो ये पांच नदियां हैं आपकी झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलुज। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये किस, और ये पूछा जा सकता है कि जो पंच नदी नदियां हैं ये किस नदी तंत्र का भाग है, तो आपको याद रखना है ये किस नदी तंत्र का भाग है, यह सिंधु नदी तंत्र का भाग है। नदी तंत्र का मतलब होता है एक मुख्य नदी, बाकी उसकी क्या ट्रिब्यूटरी नदी जो होती हैं उसमें जाके मिल जाती हैं, और यह जितना एरिया घेरती हैं, यह जितना एरिया कैप्चर कर रही हैं, वो उन सब का क्या कहलाता है? नदी तंत्र कहलाता है या जल भराव क्षेत्र कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि एक्स वाई पार्टिकल की खोज किसने की थी? तो एक्स वाई पार्टिकल खो, की खोज की बात की जाए तो एक्स वाई पार्टिकल की खोज किसने की थी? मैक्स प्लांक ने की थी। तो ये रहा आपका किसका, सेकंड शिफ्ट का, वो जो सेकंड शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन थे जीके जीएस से। और इस अभी हम आगे चल के इसमें थर्ड शिफ्ट, फोर्थ शिफ्ट, साथ ही साथ जो चारों शिफ्ट का एक कॉम्बिनेशन वीडियो लेकर आएंगे, तो आप इस और हमारे साथ जुड़ जाइए, जिससे हम एसएससी से जुड़ी संबंधित सभी जानकारी इस चैनल पर लेकर आएंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और हमारे साथ, हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, भागीदार बनिए, जिससे हम इस तरह की वीडियो आप तक पहुंचा सकें। और हम इस तरह की वीडियो लेकर जल्द ही आपसे मिलते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।